हिंदी लेक्चर दियरेटर थर्मल पावर प्लांट में स्टीम और पानी का सर्कुट बनता है इस सर्कुट में कंदेंसेट और फीड वाटर सिस्टम होते हैं दियरेटर कंदेंसेट और फीड वाटर सिस्टम का एक महत्वपून हिस्सा है स्टीम और वाटर सर्कुट जैसा कि इस चिक्र में बताया है स्टीम और वाटर ये दोनो एक क्लोज लूप बना रहे हैं स्टीम जो है वो कंदेंसर में कंदेंस होती है और पानी बन जाती है ये पानी फीड पंप द्वारा दुबारा बॉयलर में भेज दिया जाता है दुबारा इस्तमाल होने के लिए इससे एक क्लोज सर्जिक लूप बन रहा है लेकिन कुछ और प्लांट और एकुपमेंट की जरुवत पड़ती है वो इसलिए कि कंदेंसर से निकला हुआ पानी ठंडा होता है और उसके अंदर हवा का प्रवेश हो चुका होता है उसके अंदर हवा घुल चुकी होती है इस हवा को पानी के अंदर से बाहर निकालना बहुत जरूरी है अनुरोथ ये उमीद की जाती है कि ये लेक्चर आपके लिए उप्योगी साबित होगा किर्पया लाइक बटन को प्रेस करें किर्पया इस चैनल को सब्सक्राइब करें इस लेक्षर इस अविलेबल इन इंग्लिश लेंग्वेज आरसो आखिर हवा जो है वो पानी में कैसे प्रविश पा जाती है और घुल जाती है इसकी वज़ा है जब प्लांड को स्टार्ट अप किया जाता है तो उस टाइम जितने भी कंटेनर्स वेसल्स हैं सब खाली होते हैं उनमें हवा होती है बाद में उसमें पानी लिया जाता है उस वज़ा से हवा का प्रविश हो जाता है पानी के अंदर्स दूसरा यह है कि जो सिस्टम वैक्यूम में काम कर रहे हैं जैसा कि कंडेंसर एक्स्टेक्शन पंप हैं और लोव प्रेशर फीड हीटर्स हैं इनमें वैक्यूम होता है जिसके वज़ा से एक्मस्फियर की हवा जो है सिस्टम में परवेश पा जाती है तो अब आप समझ गया है कि दो वज़ा से हवा का परवेश होता है एक तो स्टार्टप के काइम जब जितने भी कंडेंस वैसल से सब खाली होते हैं पानी तक पहुंच जाती है आखिर वैक्यूम सिस्टम में लीकेज कहां हो सकती है पाइप लाइन को ज्वाइन करने के लिए फ्लेंजेज का इस्तमाल होता है तो लीकेज फ्लेंजेज पर हो सकती है दूसरा पंप जैसा कि कंडेंसेट एक्स्टेक्शन पंप इसकी सीलिंग लैंड होती है रोटेटिंग सेफ्ट पर तो वहां से हवा लीक कर सकती है सीलिंग कई बाद इतनी बैक्टिव नहीं होती है हम जानते हैं कि थंदे पानी में हवा की घुलन शीलता बढ़ जाती है अब होता क्या है कि स्टीम वाटर साइकल में जहां जहां लो प्रेशर है तो पानी का लो टेंपरेचर भी साथ साथ है इस वजा से जब लो प्रेशर रेक्वम साइड में लीकेज होती है हवा की पानी के अंदर और पानी ठंडा होता है तो इस वजा से हवा जो है पानी में भुल जाती है जैसा कि हम जानते हैं कि atmospheric air वातावरन की हवा में आक्सीजन भी है और यह आक्सीजन जब हवा पानी में घुलती है तो आक्सीजन भी घुल जाती है फीड वाटर जो है वाइलर में पानी पहुंचाता है यह आक्सीजन जो है डिजाल्व आक्सीजन यह वाइलर में नहीं जानी चाहिए तो कि जहां-जहां वाइलर में वेल्डिंग है या और भी डिसकंटिन्यूटीज है वहाँ-वहाँ जो आक्सीजन है वो औरोजन पैदा चलेगी इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आक्सीजन को बॉयलर में जाने वाले पानी से हटाया जाए पानी में घुली हुई आक्सीजन को हटाने के लिए कई तरीके हो सकते हैं फर्मल पावर प्लांट में यह महत्व पूर्ण काम डियरेटर द्वारा किया जाता है जैसा कि आप इस चित्र में लेख सकते हैं डियरेटर जो है कंडेंसेट एक्स्टेक्शन पंप और बॉयलर फीड वाटर पंप के बीच में इस तित्र है इस चित्र में हमने डियरेटर का अंदरूनी हिस्सा इस सिमेटिकल ही दिखाया है इसमें आप देख सकते हैं कि तीन रास्ते बने हुए हैं एक रास्ते से पानी डियरेटर में आ रहा है इस्प्रे हो रहा है दूसरे रास्ते से इस्टीम जा रही है जो इस्प्रे होते हुए पानी को गरम करती है और इस गरम करने की वज़ा से पानी क्या अंदर घुली हुई आक्सिजन बाहर निकल जाती है जो वेंट से निकास हो जाता है जिसका तो डिजॉल आक्सिजन को बाहर निकालने के लिए निकास मार्ग बना हुआ है वेंट बना हुआ है और जिस पानी से दिज्वाल ऑक्सिजन निकाल दे गई है उसको स्टोर करने के लिए एक स्टोरेज का वैसल नीचे दिया हुआ है और इस स्टोरेज वैसल से पानी जो है फीड वाटर पंप को जा रहा है डियरेटर में पानी की घिज्वाल ऑक्सिजन और दूसरी गैसेज निकालने के लिए पानी को बॉयल किया जाता है और उसमें काफी उथल पथल उथल पथल मचाई जाती है ताकि उसमें गुली हुई गैसेज बाहर निकल जाएं इस प्रोसेस को स्ट्रेपिंग बोलते हैं यह रेटर कई तरह के हो सकते हैं जो हमने अटेज फिगर में यह रेटर दिखाया है उसमें पानी उपर से प्रवेश करता है और उसको इस्टीम के साथ मिक्स किया जाता है जो ऊपर की तरफ जा रही है पानी नीचे की तरफ जा रहा है और इस्टीम ऊपर की तरफ जा रही है डियरेटर में मेटल ट्रेज का धातू की बनी हुई ट्रेज का स्टैक जुंड है इस्टीम इस मेटल ट्रे के जुंड को गरम करती है उपर से पानी आता है तो पानी और इस्टीम आपस में इस तरह से मिक्स अप होते हैं और पानी में पुतल पुतल हो जाती है जिसकी वजा से पानी के अंदर घुलीवी गैसे रिलीज हो जाती है और उपर की तरफ जाती है इस्तीम डियरेटर को प्रेशराइज कर देती है क्योंकि इस्तीम प्रेशर में होती है इस वजा से जो डिजॉल्व गैसेज हैं वो वेंट होके एटमस्फियर में चली जाती है दियरेटर जो है पानी से दिजॉल्व ऑक्सिजन निकालने का एक महत्तुपून और बहुती इफेक्टिव साधन है लेकिन यह है आक्सिजन की कंसेंट्रेशन को 0.007 पीपीम से कम नहीं कर सकता है बॉलर में करोजन ना हो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आक्सिजन का कंसेंट्रेशन पानी के अंदर 0.005 पीपीम या उससे कम हो इस वज़ा से जीरेटर के अलावा हमें डिजॉल आक्सिजन को कम करने के लिए कुछ और साधन भी इस्तमाल करने परते हैं इस्तमाल किया जाता है इस्तमाल के बारे में हम किसी और लेक्चर में बात करेंगे अनुरोथ यह उमीद की जाती है यह लेक्चर आपके लिए उतियोगी साबित हुआ किर्पया लाइक बटन को प्रेस करें किर्पया इस चैनल को सब्सक्राइब करें इस लेक्चर इस अवेलेबल इन इंग्लिश लेंग्विज आलसो यह लेक्चर स्रीज मेरी स्वर्डिय वाइफ अम्भिका चड़ा जी की याद में बनाई गई है इनका शादी से पहले पम्मी मैनी नाम था